जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ Priya Bisht. आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं आंदोलन कर रहे किसान, हल्द्वानी हिंसा का मास्टरमाइंड, कुछ कट्टरपंथी और Elvish Yadav. इन सभी का सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इन सभी की करतूतें। पहली खबर में बात धरना प्रदर्शन कर रहे किसानों की। Kisanandolan के पीछे की असली वजह खुलकर सामने आ गई है और इस आंदोलन के पीछे की वजह आपको हैरान और परेशान कर देगी। वजह है प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता का ग्राफ नीचे गिराना। खुद किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने एक यूट्यूब चैनल से बातचीत में ये स्वीकार किया है। उन्होंने कहा कि pmmodi की लोकप्रियता का ग्राफ Ram मंदिर के बाद बहुत बढ़ चुका है। इस आंदोलन में उन्होंने किसानों की तरफ से पूरा जोर लगाने की बात कही ताकि मोदी सरकार की लोकप्रियता कम हो और उनकी सारी बातें मान ली जाए। हालांकि pmmodi की लोकप्रियता को गिराने की उनकी चाहत ये साफ बताती है कि ये आंदोलन क्यों खड़ा किया गया है। वहीं आपको बता दें कि किसान नेता जगजीत सिंह ने 14 फरवरी 2024 को कहा कि अगर प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता का ग्राफ नीचे चला जाए तो सरकार कुछ भी मान लेगी। उन्होंने आगे कहा कि किसानों पर लाठीचार्ज ये बताता है कि ये pmmodi और bjp के पतन का संकेत है। जगजीत सिंह ने अपनी मंशा साफ करते हुए बताया कि अगर इस सरकार द्वारा किए गए वादों को सरकार से पूरा कराना है तो फिर सरकार बदलने से पहले उसे हमारी बातों को मानने के लिए मजबूर करना पड़ेगा, वरना सरकार बदल जाएगी तो नई सरकार कहेगी कि हमने तो वादा ही नहीं किया। इसके बाद किसानों को फिर से मेहनत करनी पड़ेगी। जिस तरह से प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता का ग्राफ बढ़ रहा है, ऐसे में मुश्किल होगी। जगजीत सिंह का कहना है कि मोदी की लोकप्रियता का ग्राफ Ayodhya Ram Mandir बनने की वजह से तेजी से बढ़ा है। वहीं इस दौरान उन्होंने दावा किया कि मोदी सरकार ने Swaminathan Aayog की सिफारिशों को भी मान लिया है। मैं लोगों से कहता रहा हूं, उनके ग्राफ को नीचे लाना होगा। अगर उनका ग्राफ ऊपर रहेगा तो वो कुछ नहीं करने वाले, लेकिन सरकार की लोकप्रियता गिरेगी तो वो सारी बातों को मान लेगी। वहीं आपको बता दें कि kisanandolan से जुड़े किसानों ने पंजाब में रेल रोको आंदोलन किया। उन्होंने दिन में 12 बजे से शाम 4 बजे तक रेलवे ट्रैक पर बैठकर विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान किसानों ने कई टोल नाकों को भी पूरी तरह से फ्रीज कर दिया। वहीं सरकार और किसान नेताओं के बीच तीसरे दौर की बातचीत चंडीगढ़ में जारी है। उम्मीद जताई जा रही है कि जल्द ही कोई रास्ता निकल सकता है।
अगली खबर में बात हल्द्वानी हिंसा के मास्टरमाइंड की। Uttarakhand के हल्द्वानी हिंसा केस में अब मुख्य आरोपी की धरपकड़ के लिए कार्रवाई को तेज कर दिया गया है। हल्द्वानी हिंसा का मास्टरमाइंड कहे जा रहे Abdul Malik और उसके बेटे पर धामी सरकार का तगड़ा एक्शन लिया जा रहा है। दोनों की गिरफ्तारी की कोशिशें जारी हैं। साथ ही साथ Abdul Malik और उसके बेटे Abdul Moeed की संपत्ति की कुर्की के आदेश मिलने के बाद पुलिस ने संपत्ति का चिन्हीकरण करने की कार्रवाई भी शुरू कर दी है। फिलहाल नैनीताल जिले में ही कुर्की की कार्रवाई की जाएगी। उसके बाद अन्य जिलों या राज्यों में भी संपत्ति की जानकारी मिलने पर कुर्की की कार्रवाई की जा सकती है। वहीं आपको बता दें कि बीते दिनों Abdul Malik और उसके बेटे के साथ साथ करीब नौ लोगों की संपत्ति कुर्क करने के आदेश कोर्ट ने पुलिस को दिए थे, जिसके बाद संपत्ति का ब्यौरा जुटाया जा रहा है। वहीं सूत्रों की माने तो 2004 में फरीदाबाद से बसपा के टिकट पर सांसद का चुनाव लड़ चुके Abdul Malik की हल्द्वानी के साथ साथ नैनीताल जिले में कई जगह करोड़ों की संपत्ति हो सकती है, जबकि हरियाणा और उत्तर प्रदेश में भी करोड़ों की संपत्ति होने का अनुमान है। फिलहाल नैनीताल जिले में ही Abdul Malik और उसके बेटे की संपत्ति की कुर्की हो सकती है। इसके लिए पुलिस ने बाप बेटों की संपत्ति का चिन्हीकरण का काम शुरू कर दिया है। एसएसपी प्रहलाद नारायण मीणा ने बताया कि अभी नैनीताल जिले में ही संपत्ति की कुर्की होगी, अन्य राज्यों में कुर्की के लिए अलग नियम होते हैं, इसीलिए फिलहाल नैनीताल जिले में ही कुर्की की कार्रवाई की जाएगी। वहीं हिंसा के नौ दिन बीतने के बाद भी अब तक Abdul Malik और उसके बेटे को गिरफ्तार करने में पुलिस को सफलता नहीं मिली है। वहीं दोनों आरोपियों के विदेश भागने की भी आशंका जताई जा रही है, जिसको देखते हुए केंद्रीय गृह मंत्रालय ने दोनों के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी कर दिया है। Abdul Malik और Abdul Moeed अब देश विदेश की सुरक्षा एजेंसियों के रडार पर आ गए हैं। वहीं नैनीताल पुलिस की ओर से दोनों की गिरफ्तारी के लिए दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और Uttarakhand में लगातार दबिश दी जा रही है। दोनों के बैंक अकाउंट ट्रेस कर उसे सीज करने की भी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। अगली खबर राम मंदिर से जुड़ी है, जहां अयोध्या में रामलला 22 जनवरी को विराजमान हो गए। प्रभु श्री राम को अपना घर मिल गया, लेकिन कुछ कट्टरपंथियों के सीने में आग लगी है, जिससे वो अनाप शनाप हरकतें कर रहे हैं। जहां एक बार फिर से श्री राम मंदिर को बम से उड़ाने की धमकी मिली है। अयोध्या के श्री राम मंदिर में हर रोज लाखों भक्त दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं। मंदिर की सुरक्षा व्यवस्था काफी कड़ी की गई है। वीवीआईपी से लेकर आम जन तक मंदिर की लाइन में खड़े होकर रामलला के दर्शन कर रहे हैं। इसी बीच अयोध्या के श्री राम मंदिर को बम से उड़ाने की धमकी मिली है। साथ ही लखनऊ के बख्शी का तालाब थाने को भी बम से उड़ाने की धमकी दी गई है। इसके बाद से पुलिस महकमे और प्रशासन के होश उड़ गए हैं। वहीं पुलिस को सीतापुर रोड के किनारे पाल रेस्टोरेंट में धमकी भरा पत्र मिला है। इसके बाद से मंदिर की सिक्योरिटी में लगी खुफिया एजेंसियां और सुरक्षा व्यवस्था पहले से भी ज्यादा अलर्ट हो गई है। धमकी भरा पत्र मिलने के बाद पुलिस ने गुरुवार देर रात ही अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस को मिले धमकी भरे पत्र में कई आपत्तिजनक शब्द और एक लड़की का नंबर लिखा मिला है। पत्र में देश विरोधी नारे के साथ साथ सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने के साथ साथ अन्य आपत्तिजनक शब्द भी लिखे गए हैं। पुलिस ने जांच के दौरान पत्र में लिखे लड़की के नंबर को डायल किया तो पता चला कि इस तरह के पत्र कई दिनों से अलग-अलग जगहों में फेंके जा रहे हैं। इसमें उस लड़की का नंबर लिखा हुआ है, जिसके चलते पुलिस ये भी मान रही है कि हो सकता है कि लड़की को बदनाम करने के लिए या परेशान करने के लिए कोई व्यक्ति इस तरीके की हरकत कर रहा है। वहीं पुलिस ने अब अज्ञात लोगों के खिलाफ देर रात केस दर्ज कर लिया है। पुलिस ने इस मामले में जांच भी शुरू कर दी है। वहीं पुलिस को मिले धमकी भरे पत्र में जोया खान और जुबेर खान का नाम लिखा गया है। आखिरी खबर में बात Elvish Yadav की बढ़ती मुश्किलों की। रेव पार्टी में सांपों का जहर सप्लाई करने के मामले में बड़ा खुलासा हुआ है, जिसे एक बार फिर से Bigg Boss fame Elvish Yadav की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। नोएडा पुलिस ने इसकी जांच के लिए जयपुर FSL को इसके सैंपल भेजे थे। अब FSL रिपोर्ट में कोबरा करेत प्रजाति के सांपों का जहर पाया गया है। वहीं आपको बता दें कि Elvish Yadav के साथ साथ सपेरों के खिलाफ सेक्टर उनचास थाने में मुकदमा दर्ज किया गया था। बीजेपी सांसद मेनका गांधी के एनजीओ पीएफए द्वारा Elvish Yadav के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इस मामले में सपेरों को पुलिस ने जेल भेज दिया था। वहीं सपेरों के कब्जे से बरामद सांपों का जहर को भेजा था। इसे जांच के लिए FSL लैब भेजा गया था। सांप तस्करी और नोएडा में रेव पार्टी मामले में धीरे-धीरे जांच आगे बढ़ रही है। बीते साल नवंबर में आरोपियों को रिमांड में लेने के बाद नोएडा पुलिस उनसे कई घंटों की पूछताछ कर चुकी है। इस पूछताछ में पुलिस के सामने कई खुलासे आरोपियों ने किए थे। तब आरोपियों ने ये भी जानकारी दी थी कि Elvish Yadav की पार्टी में बदरपुर से सांप लाए जाते थे। आरोपी राहुल ने पुलिस को बताया था कि वो रेव पार्टी में सांप और जहर का इंतजाम करता था। जैसी डिमांड होती थी उसी के अनुसार सपेरे से लेकर ट्रेनर और बाकी चीजें प्रोवाइड करता था। उसने पुलिस को कुछ अन्य आरोपियों के नाम भी बताए थे जो रेव पार्टी में बिन प्रोग्राम और सांपों का खेल करवाते थे। उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जिनका एल्विश और फाजिलपुरिया से कनेक्शन था। उसके बाद से ही पुलिस उसका पता लगाने में जुट गई थी। वहीं आपको बता दें कि एनजीओ का दावा है कि बिग बॉस विजेता Elvish Yadav नोएडा में रेव पार्टी किया करता था। पुलिस ने पीएफए की शिकायत पर एल्विश की रेव पार्टी करने वाली जगह पर छापेमारी कर पांच लोगों को गिरफ्तार भी किया था और उनसे नौ जहरीले सांप भी बरामद किए थे। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में आंदोलन कर रहे किसान, हल्द्वानी हिंसा का मास्टरमाइंड, कुछ कट्टरपंथी और Elvish Yadav फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।